ऑप देख सकते हैं जो चोटा से मेरा गार्ण है घर भर चोटा है इस रसाब से हमनी हो डिजैन किया है कि हमने स्टक गार्णिंग किया है कि तेच mulheres के साथ अलग-अलग कि प्लेंट को अपने 사이즈 के अनुचार उन्हें लगाया गया है और यहां पर आप देख सकते हैं हर साइस के प्लेंट से यहां पर आप देख सकते पिता का भी प्लेंट है जो जगह घ्यरता नहीं है लेकिन आपको fruit कि कि मिलता है जो आपको एक घर के लिए और पूरे जगाह में अलग अलग प्रकार के और यहां नीचे आप देख सकते हैं पूरा पुदीना है आम तोर पर लोग यहां ग्रास लगाते तो ग्रास जितना अच्छा दिखते हैं उससे अच्छा सब्सक्राइख जता है पुदीना का दो फैदह हैं अच्छा सहथ पुदीना दिखते हैं यांपर तुस्य का पेड़ है तूसी है और जगे की कमी के वज़े से हमने अपना गार्णिंग छत के उपर भी किया है जिसको हम थोड़ा देर में दिखाते हैं और जहां कहीं हो सके है वहां सब प्लांट्स को हमने लगाया जिससे की ऑक्सिजन अच्छे तरीके से मिल सके जहाए वह घा के अंदर ही क्यों नहों अब खडिकियों में क्यों नहों हर जगा इस प्रकार के प्लांट्स देख सकते हैं अब हम अपने किचन गार्ण के और ले जा रहे हैं यहां भी प् हर जगा प्लांट्स मिलेगा आपको यह पूरा यह कुंद्रू का प्लेड है यहां पर पुरे कुंद्रू लगे हुए है और यह हैंगिंग प्लांट्स भी है यहां पुरे और यह कुछ शो प्लांट्स भी है निंग का प्लेड है और गिलोय का पौधा भी लगा हुआ है औ बालकनी में भी इसी प्रकार से टैप प्रकार के प्लैंट्स लगें जो आपको में दिखाना चाहूंगा बालकनी में जितना स्पेस यूज हो सकता है इवन किचन में भी आप जब प्लैंट लगाते हैं तो उसकी अलग खुशूर्ती हो जाती है अब सीदे हम लोग चलते हैं बालकनी में जा रहे हैं तो अंदा वे आप देख सकते हैं यहां भी प्लैंट्स लगे हैं कौर्णर्स का भी यूज़ किया गया है और और आगे चले हैं हमारी बालकनी है बालकनी ने आते आप देखेंगे यहां भी काफी पुप्चुरत न जा रहा है यह पूरे प्लैंट्स है और यह प्लैंट्स काफी समय से हमारे पास है और इनका डेली देखभाल जरूरी है ने तो यह जल्दी सुख जाता है क्योंकि पॉर्ट में है और यह देख सकते हैं यह फ्लावरिं लगे होगे और यह पूराने प्लैंट के डब्ब बाल्टी इन सभी में प्लैंस लगे में ट्रेस अलगलग प्रकार का ट्रेस इवन टब जो यूस्फुल टब नहीं हो सुप्रेंट करके हमने इस प्रकार से प्लैंट्स लगा दिया अग देख सकते हैं और इसमें गर्मी न अब यहाँ पर भी देख सकते हैं बहुत फ्लावरिंग हो रहा है अच्छे किसम के रोज है जो देशी किसम के रोज है इसमें फ्लावर हमेशा रहता है और काफी अच्छा खुशबूल भी रहता है कि अब लेजाते हैं आपको दूसरी कॉर्णर यहां भी प्लैंट लगा है नीचे भी प्लैंट लगा है यहां भी प्लैंट से लगा हर खिड़कियों में भी प्लैंट लगाया जा सकता है अब हमने छत में ले जा रहे हैं अब देख सकते हैं प्लास्टिक के पुराने पौच में यहां पर प्लास्टिक के पौच में हमने यह पपीता का पौधिया लगा है जो की बाद में रिप्लैंट होगा यहां गलाइडर प्लैंट्स लगाया है जो कुछ समय के बाद गुक अमदा से इसको जिमें में प्लैंट किया जाए इंथिरियम काफी अलग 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 कलड़ में है यहां बहंगो ट्री है जो तीन में यूज किया गया है और यहां भी फ्लावर्स है रोस के फ्लावर है और यह चाइनीज रोस जो छोटे-चोटे साइज में आते हैं वह है और यहां पुरा आप देख सकते हैं हरा भरा महुल यह एक अलग वरायटी का भाद जी है जो काफी अच्छे साइज में ग्रो हो जाते हैं और काफी टेस्टी है कि वही था में सौथ हिंडिया सेज को हमने सीड लाया ते यहां पर अपदेशकते हैं भी है यहां पर यहां पर यहां ब्योंकर पोधा लाएत पीदैंड्र लिखता हुँ ने लिए इसमें मॉगरा यहां पर जामुन है और यहां ब्रॉए इसे भाजी अलग लग वराटी के य यहां पर टब में भी देख सकते हैं यहां पुदी में लगा गया है और यहां पर आपका कमल का कपिंद्रू का पड़े यह बहुत अच्छा फ्रूटिंग देता है सिजन और इसको हमने कई लोगों को बाटा भी है और यहां खुजबुदार पौदे भी है फूल जिसका खुजबु काफी अच्छा नाइट टे में इसका खुजबु बहुत अच्छा लगता है अब इसमें फ्लावर्स आ रहे हैं यहां भी एक अलग प्रकार का खुजबुदार पौदा है यहां का सब आतरान बहुत अच्छा लगता है साम के समिए यहां सकत ये इसमें भी ओं प्लावर्स आगया है कई वसके वसे सेंटाट फ्लावर्स आघानी नॉर्मल फ्लावर सो जो देखनाहे मैं अच्छा लगता ने यहां पर हमने बहुत मैंगो सीट्स जो अभी हम लोग मैंगो सीट्स यूज़ करते हैं उसको रखें और इसको ऐसे जगा लगा देंगे जहां पर वह अच्छे से ब्लोकर और अच्छे वराइटी मैंगो सीट्स है उसको अपने अलग किया इसको पहले यहां जर्मिनिट प्लैंट्स लगाना एक बहुत अच्छा अभी है और मैं आप लोग से भी चाहता हूं प्लैंट्स लगाए और ऑक्सिजन प्रित्विक में बढ़ा है थैंक्यू वीडियो देखने के लिए और मैं चाहता हूं कि आप लोग भी इस प्रकार से पेड़ पौदों से दोस्ति क कीजिए तो आपका लाइफ अपने आप हैपी हो जाएगा थैंक्यू